दोस्तों यदि आप अपने मोबाइल के dialer pad में दो बार दबाएंगे तो किसी की भी पोल आप जो है खोल देंगे। अब ये मैंने आपको क्यों कहा, क्योंकि दोस्तों आज के इस video में मैं आपको आपके मोबाइल में जो dialer pad है, dialer pad सभी लोगों के मोबाइल में होता है दोस्तों। आप केवल ये सोचते होंगे कि dialer pad से तो केवल call ही होती है और तो कुछ काम होता ही नहीं है, लेकिन ऐसा नहीं है दोस्तों। आज मैं आपको आपके मोबाइल में जो dialer pad रहता है इसकी चार यूनिक एंड इंटरेस्टिंग एंड बहुत ही लाजवाब ट्रिक्स के बारे में बताने वाला हूँ। हिडन ट्रिक है दोस्तों ये आपके, जो आपके मोबाइल में पैड है, ओके, dialer pad है, इसके बहुत ही हिडन ट्रिक्स है, ओके। इनको थोड़ा ध्यान से देखना, ध्यान से समझना आप। तो चलिए video को शुरू करते हैं। अब दोस्तों जब आप अपने मोबाइल में किसी के पास भी call करते हो तो सबसे पहले आप क्या करते हो, dialer pad को ओपन करते हो और फिर नंबर डायल करते हो, ओके। आप लोग सोचते हैं कि dialer pad का केवल यही काम है, किसी के पास जो है call मुझे करनी है, लेकिन ऐसा नहीं है दोस्तों। आज जो मैं आपको चार ट्रिक बताने वाला हूं आपके मोबाइल के dialer pad को लेकर, दोस्तों आप इन ट्रिक्स को सीखने के बाद चौंकने वाले हो और मुझे कमेंट करने वाले हो कि काश इन ट्रिक्स के बारे में मुझे पहले भी पता होता। अब दोस्तों बात करेंगे पहले ट्रिक की, लेकिन ध्यान रखना जो चार नंबर की ट्रिक है वो बहुत ज़्यादा वीआईपी है। चार नंबर की ट्रिक को देखे बगैर इस video को स्किप बिल्कुल मत करना, छोड़ के बिल्कुल मत जाना, ओके। बहुत ही यूजफुल ट्रिक होने वाली है दोस्तों चार नंबर की आप लोगों के लिए। आपकी एक बहुत बड़ी प्रॉब्लम है, उसका आपको सोल्यूशन मिल जाएगा चार नंबर की ट्रिक में। अब पहले ट्रिक की ओर बढ़ते हैं दोस्तों। यदि आप ये जानना चाहते हो कि जो आपके हाथ में मोबाइल है, ओके, वो किस डेट में बना हुआ है, ऐसा ना हो कि दोस्तों कि आपने तो किसी और से मोबाइल लिया, ओके, उसने नया बता के दिया आपको, लेकिन वो तो बहुत पुराना था, ओके। तो वो डेट आप कैसे निकालेंगे जिस दिन आपके मोबाइल में पहली बार सिम डला हो। ये तो आप सभी को पता है पाँच छः छः महीने से ज़्यादा कोई पुराना मोबाइल नहीं होता, जो दुकान पर रहते हैं नए मोबाइल, ओके, दूसरा मॉडल निकल कर आ जाता है, लेकिन उस सिम को पहली बार यूज करना कभी स्टार्ट किया, ओके, तो ये आप कैसे पता लगाएंगे। इसके लिए दोस्तों हमेशा आपको जब भी आप कोई भी नया मोबाइल ले, जब भी आपको चेक करना चाहिए कि क्या आप नया ही मोबाइल ले रहे हैं, ऐसा तो नहीं है कि किसी और ने जो है आपके मोबाइल को यूज किया हो पहले और जो है हार्ड सेट करके फिर आपको दोबारा से नया मोबाइल बनाकर बेच रहा हो, ओके। तो ये कैसे पता लगाएंगे आप, ध्यान रखना ये जो ट्रिक है ये अलग-अलग मोबाइल की अलग-अलग जो है, तरीके से हो सकती है, तो इसके लिए आप नेट पर जाकर भी सर्च कर सकते हो आपके मोबाइल के लिए क्या रहेगा, ओके। जो मेरे पास मोबाइल है वैसे मैंने दो तीन मोबाइल में चेक किया है, एक ही कोड है, आपको एक कोड डालना है, उस कोड से आपको पता लगेगा, ओके। कोड क्या है, आप यहाँ पर डायल करेंगे star hash, okay, star hash, यहाँ पर वन से स्टार्ट करेंगे one two five eight zero, फिर यहाँ पर आएंगे स्टार, ऐसे मतलब ऐसे चक्री लगानी है आपको, star one two five eight zero star, फिर आपको अब आना है थ्री पे, थ्री सिक्स नाइन, इसके बाद आपको करना है हैश, ओके। ये कोड ध्यान से देख लेना आप, यदि यदि आपके मोबाइल में ये कोड वर्क नहीं करेगा तो आपको बताऊंगा मैं कि आपको अपने मोबाइल में क्या करना है फिर। ओके, तो यहाँ पर आप करेंगे हैश। जैसे ही आप हैश करते हो तो यहाँ पर दोस्तों सबसे नीचे से सेकंड नंबर पर एक वैल्यू रहती है जिसका नाम रहता है आर एफ कॉल। ओके, इसका मतलब दोस्तों बेसिकली क्या है, यह है दोस्तों रेडियो फ्रिक्वेंसी। ओके, यानी कि जब पहली बार आपके मोबाइल में रेडियो फ्रिक्वेंसी आई वो क्या डेट थी, रेड, रेडियो फ्रिक्वेंसी कब आएगी, जब आपके मोबाइल में सिम डल जाएगा, है ना। तो पहली डेट क्या थी जब आपके मोबाइल में सिम डाला गया। ओके, इससे आप पता लगा लेंगे कि आपने मोबाइल नया ही लिया। तो यहाँ पर ये जो इसके आगे नंबर डले हुए हैं इसको उल्टा कर देना है आपको। जैसे ये है two zero two double zero eight two seven, अब मुझे इसको उल्टा कर देना है। उल्टा क्या हो जाएगा, सत्ताईस जीरो आठ दो हज़ार बीस, यानी कि सत्ताईस जीरो आठ महीना था और जो है दो हज़ार बीस में मैंने इस मोबाइल को लिया। ओके, तो ये डेट थी जिस दिन इसमें जो है पहली बार सिम डाला गया। तो यदि यहाँ पर ये डेट नहीं दिखा रहा है आपको जब आप मोबाइल ले रहे हो, ओके, लेटेस्ट डेट दिखा रहा है, तो ये फिर आपका मोबाइल नया ही है। ये ध्यान रखना, पाँच छः पुरानी ये डेट जो है हो सकती है आपकी। ओके दोस्तों, तो इस चीज़ को आपको प्रैक्टिकली करना है। अब यदि ये आपके मोबाइल में ये कोड वर्क ना करे तो आप दोस्तों अपने गूगल में जाकर इस तरीके से सर्च कर सकते हो R F mobile code. Okay, R F value mobile code. तो आप यदि ये सर्च करेंगे तो आपके मोबाइल में जो है आपके हिसाब से जो है कोड जो है दिखाई दे जाएंगे। ओके दोस्तों, मोबाइल का जो आपका ब्रांड है उसका नाम लिख लेना। अब दोस्तों बात करेंगे सेकंड ट्रिक की। सेकंड ट्रिक क्या है दोस्तों, जैसे कि आपके मोबाइल में one two three four five six seven eight nine और जीरो, यहाँ पर ये नंबर रहते हैं डले हुए। अब आप लोग सोचते हो कि यार ये तो डले हुए है, बस इनका यही काम है, नंबर डायल करना है, लेकिन ऐसा नहीं है। अभी दोस्तों मान लीजिए कि आपका कोई फेवरेट दोस्त है, उसके तीन चार नंबर थे, लेकिन अभी प्रेजेंट में उसका एक ही नंबर चल रहा है। लेकिन आप बार बार क्या करते हो, जब दो तीन नंबर उसके मिला कर देख लेते हो ना, जब पता चलता है यार ये तीसरा नंबर था, लेकिन हर बार ऐसे ही होता है क्योंकि आप उसका नाम बार बार एक ही रख देते हो अपने मोबाइल में। मान लिया कि किसी का नाम शुभम है तो आप बार बार यही रख देते हो शुभम शुभम शुभम, लेकिन उसका मोबाइल नंबर चेंज होता था। ओके, लेकिन इस ट्रिक को यदि आप अपने मोबाइल में सेट कर लेंगे तो आप हमेशा उसके करेक्ट नंबर पर ही कॉल कर पाएंगे। वो कैसे होगा, वो ऐसे होगा दोस्तों, यदि आप यहाँ पर अपने मोबाइल के थ्री डॉट पर जाएंगे ऊपर की साइड, ओके, यहाँ पर आप देख सकते हो थ्री डॉट है, यहाँ पर क्लिक करेंगे, यहाँ पर आपको एक ऑप्शन मिलेगा स्पीड डायल नंबर करके। स्पीड डायल नंबर वाले सेटिंग पे जाना। अब यहाँ पर दोस्तों सबसे पहले आपको नंबर सेलेक्ट करना है। ओके, जैसे तीन चार पाँच छः सात, कौन सा नंबर आपको रखना है, मैं रखना चाहता हूँ तीन, तो तीन मैंने रख लिया। अब यहाँ पर जाना है, ओके, यहाँ पर आपके सभी कॉन्टैक्ट खुलकर आ जाएंगे। अब वो जो आपका दोस्त है उसका कॉन्टैक्ट जो है आप सिलेक्ट कीजिए, जो कि अभी उसका चल रहा है एक ही नेम से। जैसे यहाँ पर आप देख सकते हो शुभम शुभम नेम से कितने सारे कॉन्टैक्ट है, लेकिन जो कॉन्टैक्ट चल रहा है अभी मैं उसको सिलेक्ट कर लूंगा। इन फ्यूचर कभी भी ये दो, दो बार नंबर जो है डायल नहीं होगा, जो मैं डायल करूंगा वही नंबर उसका लगेगा। तो मैंने यहाँ पर जो है ये वाला नंबर सेलेक्ट जो है कर लिया। ओके, अब दोस्तों जब भी आपको लगे कि मुझे शुभम के पास कॉल करनी है, केवल आपको तीन दबाना है, तीन को दबाए रखना है। अब यहाँ पर आप देख सकते हो शुभम के पास जो है कॉल जा चुकी है। तो मुझे इसको ढूंढने की जरूरत नहीं है कि शुभम का कौन सा नंबर चल रहा है। तो इस तरीके से दोस्तों आप जो है इस ट्रिक को यूज कर सकते हो अपने मोबाइल के अंदर। ओके, तो यहाँ पर आप दस नंबर तक जो है सेट कर सकते हो, और कुछ मोबाइल तो ऐसे हैं उनमें ज़्यादा नंबर भी सेट जो है हो जाते हैं। तो है ना दोस्तों, बहुत ही इंटरेस्टिंग ट्रिक सेकंड नंबर की भी हमारी। अब दोस्तों बात करेंगे थर्ड नंबर की ट्रिक की। थर्ड नंबर की ट्रिक क्या है दोस्तों, ये भी बहुत ज़्यादा वीआईपी है। दोस्तों क्या आपने कभी सोचा है कि आपके मोबाइल में जो dialer pad रहता है, इससे आप अपने मोबाइल की बैटरी को जो है सही कर सकते हो? सही कैसे दोस्तों? कभी-कभी ऐसा होता है कि आपके जो मोबाइल की बैटरी है वो अभी तो 50% थी, लेकिन अचानक से 10% हो गई। आपने मोबाइल जो है 10 मिनट ही यूज किया, अभी आपके मोबाइल की बैटरी 90% थी, लेकिन थोड़ी देर बाद ही वो 20% हो गई। यार ऐसा कैसे हो रहा है? थोड़ी देर हमने उसको चार्जिंग पे लगाया, चार्जिंग पे केवल 5 मिनट लगाया, लेकिन बैटरी फुल चार्ज दिखा रहा है मोबाइल, है ना। तो इस कंडीशन में मतलब जो आपके मोबाइल की बैटरी है वो अच्छा परफॉर्मेंस नहीं देती है आपको, ओके। तो वो अच्छी परफॉर्मेंस दे, ओके, उसके लिए आप अपने मोबाइल की बैटरी को बढ़ाने के लिए, मतलब एक तरीके से बोले तो ओके, तो एक कोड डायल करना होता है आपको अपने मोबाइल के अंदर, ओके। कोड का क्या मतलब है, क्या इसका यूज है, वो पूरा सुनना थोड़ा सा, ओके, जिससे आपको सही से समझ में आ जाएगा, ओके। तो यहाँ पर आप एक कोड डायल करेंगे, ये कोड सभी मोबाइल में वर्क करेगा लगभग, ओके। यहाँ पर डायल करेंगे star hash zero two two eight और यहाँ पर आप लगाएंगे हैश। जैसे ही आप ये कोड डायल करते हो, यहाँ पर बैटरी स्टेटस नाम से ये एक हिडन फीचर है, ओके, सभी android मोबाइल का ये खोलकर जो है आ जाता है। यहाँ पर आपको एक ऑप्शन मिलता है क्विक स्टार्ट। क्विक स्टार्ट पर आप क्लिक करेंगे। अब यहाँ पर ये वार्निंग देगा। वार्निंग में क्या बताएगा कि fuel gauge will be reset causing battery capacity to be inaccurate, do not use it unless it is written in your test procedure, okay. तो इसका मतलब क्या हुआ हिंदी में, मतलब यदि आप इसको ओके करते हो जो आपका फ्यूल गेज है, फ्यूल गेज का मतलब होता है जैसे बैटरी इकहत्तर परसेंट दिखा रहा है तो फ्यूल गेज का मतलब है इकहत्तर परसेंट ही बैटरी चार्ज है। यदि यहाँ पर दिखा रहा है सौ परसेंट लेकिन बैटरी तो पचास परसेंट चार्ज है, तो फ्यूज गेज में प्रॉब्लम है, उसको हम रिसेट करेंगे मोबाइल के, जिससे कि हमारी बैटरी की जो कैपेसिटी है वो एक्यूरेट हो जाए। तो यदि आप यहाँ पर इसको ओके करेंगे, अब आपका मोबाइल का लॉक लग जाएगा, वापस से आप इसको ऑन करेंगे। अब आप देखेंगे यदि आपके मोबाइल में गड़बड़ी हुई तो यहाँ पर जो आपके मोबाइल की बैटरी होगी वो ज़्यादा भी हो सकती है, कम भी हो सकती है, लेकिन वो जितनी भी हो जाएगी आपके मोबाइल की बैटरी उतने परसेंट ही अब चार्ज है, ओके। पहले आपका मोबाइल गलत दिखा रहा था आपको, तो ये यूज है इस सेटिंग का, ओके। बैटरी के परफॉर्मेंस को बढ़ा सकते हो आप, क्योंकि वो सही से चार्ज होगी, सही से डिस्चार्ज होगी, है ना दोस्तों, आप धोखे में नहीं रहेंगे। तो इस तरीके से आप इस ट्रिक को यूज कर सकते हो। अब बात करेंगे चार नंबर की सेटिंग की, जिसके बारे में मैंने आपको बताया कि आपके लिए बहुत ज़्यादा यूजफुल हो सकती है दोस्तों एक सिनेरियो में। वो क्या है, मान लीजिए कि आपके मोबाइल में आवाज़ बहुत कम है और कई सिनेरियो में क्या होता है कि आपके पास जब किसी की कॉल आती है तो आपका जो मोबाइल का स्पीकर है उसमें आवाज़ बहुत कम आती है। लेकिन यदि आप अपने मोबाइल के dialer pad में एक सेटिंग कर लेते हो तो जब आपके पास किसी की कॉल आएगी उसमें कभी भी ज़िंदगी में भी आवाज़ कम सुनाई नहीं देगी। आप और ये कहने वाले हो आवाज़ 100 से 200 गुना तक और ज़्यादा बढ़ जाएगी। वो कैसे? आप अपने मोबाइल के dialer pad पर इस तरीके से खोलेंगे, यहाँ पर ऊपर की साइड थ्री डॉट रहती है, यहाँ पर जाएंगे, यहाँ पर सेटिंग में जाएंगे। सेटिंग में जाने के बाद आपको एक ऑप्शन देखने को मिलेगा अदर कॉल सेटिंग, यहाँ पर जाएंगे, यहाँ पर आपको एक सेटिंग मिलेगी जिसका नाम होगा हियरिंग एड कंपेटिबिलिटी। इसको आप ऑन कर देंगे। जैसे आप इसको ऑन करेंगे ना दोस्तों, चौंकने वाले हो दोस्तों, आप कहेंगे वाह यार ये कहाँ से सेटिंग मिल गई मुझे। आपके जब आपके पास कॉल आएगा बहुत ज़्यादा आवाज़ आपको सुनाई देने वाली है। ओके, ये सेटिंग आपके लिए बहुत ज़्यादा यूजफुल होने वाली है। ओके, यदि आपके साथ जो है ये प्रॉब्लम थी, आवाज़ कम थी आपके मोबाइल की, तो ये चार मुझे सेटिंग आपको बतानी थी। आई होप दोस्तों वीडियो आपको अच्छी लगी होगी। ऐसी और वीडियो देखने के लिए ऊपर दो वीडियो आ चुकी है, इनको जो है देख लेना, कुछ नया सीख लेना, और ऐसे ही ज़्यादा और वीडियो देखने के लिए चैनल को सब्सक्राइब करके घंटे को जो है दबा देना। तो यह था इस वीडियो में। नमस्कार दोस्तों, आपका दिन शुभ।